हेलो दोस्तों, gate smashers में आपका स्वागत है। Next example is construct a D F A which accept a language of all strings which must start with A and end with B। मतलब आपको वो सारी language, मतलब language के अंदर जितनी भी strings हैं वो सारी की सारी strings starting with a होनी चाहिए, एंडिंग विद b होनी चाहिए। अब इस तरीके का अगर आपको D F A design करना है तो सेम हम एग्जांपल जो है वो पहले भी मैंने डिस्कस किए हैं, वही मेथड आपको फॉलो करना है। और ये एक्चुअल में क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, जितने भी आपके, अगर हम बात करें आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी लेवल के एग्जाम में, D F A designing one of the most important topic है टी ओ सी का। और आप जितने एग्जांपल कर रहे हो ना उतने एग्जांपल ही आपको बेनिफिट होंगे, जितने ज्यादा एग्जांपल करोगे उतना बेनिफिट है। अदरवाइज आपको कहीं ना कहीं लॉजिक जो है, क्योंकि ये लॉजिकल से क्वेश्चन है, इसके पीछे कोई बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट नहीं है, आपको लॉजिक अप्लाई करना है और लॉजिकली आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो ये आपके एकेडमिक के लिए और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगेन वही मेथड, सबसे पहला स्टेप क्या है, आपको Language लिखनी है। अब Language कौन कौन सी आएगी, Language का मतलब क्या है, कलेक्शन ऑफ String, मतलब इसके अंदर कौन कौन सी स्ट्रिंग्स आएंगी जो स्टार्टिंग विद ए होनी चाहिए, एंडिंग विद बी होनी चाहिए। तो मिनिमम से मिनिमम String कौन सी आएगी, ए बी, क्योंकि ए बी से कम हो ही नहीं सकता। अगर आप लिखते हो let's suppose epsilon, तो एप्सिलॉन में ना तो ए आ रहा ना बी आ रहा। अगर आप अकेला ए लिखते हो तो पार्शियली ट्रू है, स्टार्टिंग विद ए हो गया, लेकिन ये आप एंडिंग विद ए भी बन गया। लेकिन हमारे पास क्वेश्चन है starting with A ending with B, अकेला बी नहीं आ सकता, तो यानी मिनिमम से मिनिमम कौन सी आएगी, ए बी। तो इसके बाद आप जितने मर्जी बढ़ाते रहो, like A B A B A B A B A B, जितने मर्जी आप इस तरीके से बना सकते हो। इसके अलावा let's suppose अगर मैं मल्टीपल टाइम्स ए लिखता हूं, उसके बाद मल्टीपल टाइम्स बी लिखता हूं, तो इस तरीके की स्ट्रिंग्स भी जो है वो एक्सेप्ट हो जाएंगी। अगर मैं लिखता हूं let's suppose B ए, ये एक्सेप्ट होगी नहीं होगी। आपको बस सिंपल सा लॉजिक लगाना है कि स्टार्टिंग में ए आना चाहिए, एंडिंग में बी आना चाहिए। तो इसको अगर हम DFA design करें तो हम कैसे करते हैं DFA design, मिनिमम से मिनिमम String को पहले आप डिजाइन कर लो। अब मिनिमम से मिनिमम String में सिंगल ए और सिंगल बी आना चाहिए, तो आप कैसे डिजाइन करोगे, क्यू not, starting state आपकी कौन सी है, क्यू not. Q not से अगर आप ए पे जाते हो, let's suppose अगर आपने सिंगल ए अप्लाई किया, क्योंकि हमारे पास अल्फाबेट कौन कौन से है इस क्वेश्चन में, ए और बी, दो अल्फाबेट है ए एंड बी। अगर आप ए अप्लाई करते हो, मतलब इस स्टेट पे अगर आप ए अप्लाई करते हो, ए अल्फाबेट को अप्लाई करते हो, तो आपकी ट्रांजिशन जो है, मतलब आप किस स्टेट पे पहुंच जाओगे, क्यू वन पे पहुंच जाओगे। तो क्यू वन मेरी फाइनल होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बी तो अभी आया ही नहीं। अब क्यू वन पे अगर आप सिंगल बी सिंगल बी अगर आप अप्लाई करते हो तो आप क्यू टू पे पहुंच जाओगे और क्यू टू को आप क्या बना दो, फाइनल स्टेट बना दो। तो देखो ए बी एक्सेप्ट हो गया, ए और बी आपको सिंगल है, तो ना तो लूप बनाना, क्योंकि अगर आप लूप बनाओगे तो लूप का मतलब है मल्टीपल टाइम्स, लेकिन आपको सबसे पहले मिनिमम String को जो है वो एक्सेप्ट करवाना है। तो मिनिमम कौन सी है, ए and B. अब सिंपल सा स्टेप क्या है, filling the blanks. Filling the blanks मतलब Q not a पे तो इधर गया, B पे कहां जाएगा, Q one कहां जाएगा और Q to A और B पे कहां कहां जाएंगे। बस आपको सिर्फ उसको फिलिंग the blanks जो है वो भरना है। अब यहां पे Q not देखो, स्टार्टिंग में A आना चाहिए, लेकिन अगर स्टार्टिंग में B आ गया तो क्या होना चाहिए? स्टार्टिंग में अगर B आ गया तो उसको आप ट्रैप कर दो, मतलब उसको आप एंड स्टेट में डाल दो, ट्रैप कर दो। तो ट्रैप करने के लिए आपने क्या किया, एक नई स्टेट बना दी क्यू थ्री, और क्यू थ्री जो है वो ट्रैप है। तो ट्रैप का मतलब क्या है, A और B के लिए वो खुद पे ही जाएगी। ट्रैप का मतलब क्या है कि कोई और जगह पे वो नहीं जा सकती। आपने उसको एक तरह से सजा दे दी काला पानी की, भैया तू इधर जा, अब यहां से तू कहीं भी नहीं जा सकता, क्योंकि A और B के लिए वो खुद पे ही जाएगी। अब जैसे ही स्टार्टिंग में B आया, let's suppose जैसे ही B आया, B आते ही आपने उसको ट्रैप कर दिया, अब वो वहां से निकल ही नहीं सकता, ना तो वो इधर जा सकता, कहीं भी नहीं जा सकता, क्योंकि वो A और B पे खुद पे ही जाएगा। तो ये एक आपने Q note जो है वो फिल कर दिया, A पे इधर कर दिया, B पे इधर कर दिया। अब हम आते हैं Q one पे। Q one B पे तो इधर ही जाएगी, लेकिन A पे कहां जा नहीं सकती है। A पे या तो आप इसको ट्रैप कर सकते हो, अगर A पे ट्रैप करते हो तो प्रॉब्लम आ सकती है, प्रॉब्लम आ सकती है। कैसे? Let's suppose अगर आपने इसको ट्रैप कर दिया, ए पे अगर आपने ट्रैप कर दिया और String आ गई ए ए बी, आ सकती है, आ सकती है, ए ए बी आ सकती है, yes, A A B B भी आ सकती है, मल्टीपल आ सकती है। तो देखो starting with A ending with B, ठीक है, लेकिन ए ए देखो कैसे चलाना आपको, पहला ए इधर आया, दूसरा ए आते ही आप ट्रैप पे पहुंच गए, बी बी, तो आप कहां फंस गए, आप ट्रैप स्टेट में ही फंस गए। तो ये तो एक्सेप्ट ही नहीं हुई, लेकिन ये तो एक्सेप्ट होनी चाहिए। तो आपका जो DFA है वो सही डिजाइन नहीं हुआ, तो आपको यानी इसको ट्रैप स्टेट में नहीं डालना। तो अगर आप ट्रैप स्टेट में नहीं डालते तो फिर क्या करोगे, इसके अलावा और ऑप्शन कौन सी है, इसके अलावा और ऑप्शन आपके पास क्या है, आप इसको वापस भेज सकते हो। अगर आप इसको वापस भेजते हो तो क्या कोई प्रॉब्लम आ सकती है? अगर आप इसको वापस भेजते हो, ऑब्वियसली आप इसको वापस भेजने के लिए आपको लूप बनाने की जरूरत नहीं है, आप इसको डायरेक्ट क्या कर दो, इस जगह पे ही लूप बना दो। सिंगल सिंपल, आपको इस जगह पे अगर आप लूप बना देते हो तो let's suppose अगर मैं बात करूं ए ए ए बी, इस तरीके से अगर आप बनाते हो, let's suppose A A A B, तो अगर आपने let's suppose इसको वापस भेजा तो क्या होगा, ए अगर आपने लूप नहीं बनाया और अगर आप इसने वापस भेज दिया तो होगा क्या, ए ए ए ए ए और बी, ये तो एक्सेप्ट हो गई। लेकिन let's suppose अगर आपने फोर टाइम्स ए लगाया, फोर टाइम्स ए अगर आप लगाते हो तो ए ए ए और ए, और नेक्स्ट आया बी, नेक्स्ट बी आते ही ऑब्वियसली एक्सेप्ट नहीं होगा। कैसे? सिंपल आपको चलाना है, ए सिंगल आया, नेक्स्ट ए आते आप इधर चले गए, थर्ड ए आते आप इधर चले गए, फोर्थ ए आते ही आप इधर चले गए, अब नेक्स्ट आया बी, बी आएगा तो आप ट्रैप स्टेट में चले जाओगे, ऑब्वियसली ट्रैप स्टेट में जाओगे। लेकिन ये वाली String अगर आप ध्यान से देखो, starting with a है, यस, एंडिंग विद b है, यस, तो ये तो एक्सेप्ट होनी चाहिए, लेकिन ये तो एक्सेप्ट ही नहीं हो रही। क्यों? क्योंकि आपने इसको वापस भेज दिया, ए को आपने वापस भेज दिया। तो वापस भेजने की बजाय आप क्या करो, इसको लूप बना दो, क्योंकि जितने मर्जी ए आए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि लास्ट में तो बी ही आएगा। अब देखो ए ए ए ए बी, तो देखो ये वाली String अब एक्सेप्ट हो जाती है। तो बस आपको सिर्फ ये लॉजिक जो है वो छोटे छोटे अप्लाई करने हैं, तो ये आपको इजीली आपका DFA जो है वो डिजाइन हो जाएगा। लास्ट आपकी बची क्यू टू। अब क्यू टू देखो, क्यू वन हमारी ए और बी पे फाइनल होगी, क्यू टू जो है वो बी के लिए, बी के लिए तो सिंपल लॉजिक है, आप बी के लिए लूप बना दो, क्योंकि ए बी, अब बी के बाद जितने मर्जी बी आए कोई प्रॉब्लम होगी नहीं होगी, लास्ट में तो बी ही आया ना, तो आप बी के लिए तो लूप बना दो। पंगा है ए के लिए। अब अगर आप ए के लिए ट्रैप स्टेट में डालते हो, अगेन वही प्रॉब्लम है जो हमने यहां पे डिस्कस किया, अगर आप ट्रैप स्टेट में डाल दोगे तो अगेन प्रॉब्लम क्या आ गई, let's suppose A B A B, इस तरीके से String आती है, और आपने क्या किया, इसको ट्रैप स्टेट में डाल दिया। अब होगा क्या, ए बी ए बी, तो ये तो एक्सेप्ट ही नहीं हुई, लेकिन ए बी ए बी तो एक्सेप्ट होनी चाहिए क्योंकि स्टार्टिंग विद ए है, एंडिंग विद बी है, तो यानी आप इसको ट्रैप में नहीं डाल सकते। दूसरा ऑप्शन क्या है, आप इसको क्यू not पे, क्यू not पे आप इसको वापस भेज दो। अगर आप क्यू not पे वापस भेज दो तो होगा क्या, ए बी ए बी, ये भी एक्सेप्ट नहीं हुई। ए बी ए बी तो एक्सेप्ट होनी चाहिए, लेकिन ए बी ए और बी ये तो एक्सेप्ट ही नहीं हुई। तो यानी आपको ये लॉजिक भी अप्लाई नहीं करना, आपको कौन सा लॉजिक अप्लाई करना, सिंपल इस स्टेट पे भेज दो, सिंपल। अब देखो ए बी ए बी, कोई भी String आती है जो starting with A ending with B, ये DFA उसको क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा। So this is how you have to design the D F A which is starting with A ending with B. Thank you.